जी हां, नमस्कार दोस्तों, मैं आप सबका वहीं चिर परिशित, डोस्त, आज एक और नए और शधी लेकर के आया हूं, जो आपके लिए बहुत ही ला प्रत शावित होने वाला है, दोस्तों, जी हां, भारते संस्कृते में तुल्शी के पौधे का बहुत ही महत्व है, और इसके पौधे को बहुत ही पवित्र माना जाता है और सद्यों से और शधी के रूप में यूज किया जाता है। ऐसा माना जाता है कि जिस घर में तुलसी का पौधा नहीं होता उस घर में भागवान भी रहना पसंद नहीं करते हैं दोस्तों। पर इसके साथ-साथ हमारे धार्मिक मान्यताएं और भावनाएं तो जुड़ी हुई ही हैं तूलसी के साथ लेकिन इसके साथ-साथ ये हमारे लिए बैग्यानिक रूप से भी देखें तो बहुत ही लापकारी और शधी है दोस्तों एक और शदी के रूप में भी तूलसी पत्ता या उसकी टहनिया कहें या जड़ें यानि कि तूलसी के पॉधे का हर अंग यानि कि हर चीज हमारे लिए बहुत ही लाप्रद है दोस्तों आईए आज हम जानते हैं तूलसी के पॉधे के लाप लिवर समबंधी समस्या तूलशी की 10-12 पत्यों को गर्म पानी से दोकर रोज सुबह खाएं लिवर की समस्या में यह बहुत ही फायदे मंद है पेट दर्द होना एक चमच तूलशी की पीसी हुई पत्यों को पानी के साथ मिला कर गारहा पेश्ट बना ले पेट दर्द होने पर इस लेप को ना भी और पेट की आसपास लगाने से अराम मिलता है पाचन संबंधी समस्या पाचन संबंधी समस्याओं जैसे दस्त लगना पेट में गैस बनना आधी होने पर एक गलास पानी में दस से पंद्रह तूलशी की पत्यों डाल कर उबाले और काढ़ा बना ले इसमें चुटकी भर सेंधा नमक डाल कर पिएएं आपको चमतकारिक आप दिखेंगे दोस्तों बुखार आने पर जी हां दो का पानी में एक चमच तुलसी की पत्यों का पाउडर और एक चमच इलाइची पाउडर मिलाकर उबाले और काढ़ा बना ले दिन में दो से तीन बार या काढ़ा पिएं स्वाध के लिए चाहें तो इसमें दूद औ और चीनी भी मिक्स कर सकते हैं दोस्तों इससे आपका बुखार गयब हो जाएगा खांसी जुकाम करीब सभी कफ सिरफ को बनाने में तुलसी का इस्तेमाल किया जाता है जी हां आप जितनी भी सिरफ देखते हैं सब में तुलसी पौधा मिक्स होता है तुलसी की पत्यां कफ साप करने में मदद करती हैं तुलसी की कूमल पत्यों को थोड़ी थोड़ी देर पर अधरक के साथ चबाने से खांसी जुकाम में रहत मिलती है चाय की पत्यों को उबाल कर पीने से गले की खराश दूर होती है इस पानी को आप गरारा करने के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों सर्दी से बचाओ जी हाँ बारिश या ठंड के मौसम में सर्दी से बचाओ के लिए तुलसी की लगपक 10 से 12 पत्या काफी होती हैं दोस्तों गुर्दे की पत्री तुलसी गुर्दे को मजबूत बनाती है यदि किसी की गुर्दे में पत्री हो तो शहद के साथ इसका इस्तिमाल करने से गुर्दे की पत्री गयब हो जाती है दोस्तों तुलसी की पत्यों में तनाव रोधी गुन पाए जाते हैं तनाव को खुद से दूर रखने के लिए कोई भी तुलसी के बारह पत्यों का रोज दो बार सेवन कर सकता है इससे आपका तनाव चमतकारिक रूप से गयब हो जाता है दोस्तों मुंग का संक्रमण अलसर और मुंग के अन्य संक्रमण में तुलसी की पत्यां फायदे मन साबित होती है रोजाना तुलसी की कुछ पत्यों को चबाने से मुंग का संक्रमण दूर हो जाता है तुचा रुग दाद, खाज, खुजली और तुचा की अन्य समस्याओं में तुलसी के अर्क को प्रभावी माना जाता है सांसों की दुरगंद जिहां अगर आपके मुंसे समेल आते है दुरगंद आते है तो तुलसी पत्ता उसे गयब करता है आँखों की समस्याओ आँखों की जलन में तुलसी का अर्क बहुत ही कारगर साबित होता है दोस्तों रात में रोजाना श्यामा तुलसी के अर्क को दो बुंद आँखों में डालिए और इसका चमतकार देखिये कान के दर्द में भी तुलसी का पत्ता बहुत ही कारगर साबित होता है दोस्तों तुलसी के पत्ते को सरसो के तेल में भूनने और लहसुन का रस मिला कर कान में डालें आपके कान का दर्द गयब हो जाएगा दोस्तों इस प्रकार से तुलसी हमारी अन्य हजारों बीमारियों को दूर करता है दोस्तों हमें फीवर हो या फिर कैंसर हो तुलसी जो होता है वो विटामिन सी कल्शियम तथा फासफोरस से भरपूर होता है तुलसी का तेल विटामिन यह दोस्तों इस प्रकार से हमने देखा कि तुलसी पत्ता कितना लाबकार है और कई चीजें हैं जो तुलसी पत्ता खाने से होता है बस अब हम आते हैं तुलसी पत्ता खाने में कुछ चीजों का हमें खयाल रखना चाहिए दोस्तों कि हमें इसका सेवन कैसे करना चाहिए पर बाहर निकल कर दांतों की सुरक्षा को नुकसान पहुचाते हैं जिससे दंत और मुख रोग होने का खत्रा बढ़ जाता है दोस्तों इसलिए तुलसी पत्ते को कभी भी दांतों से चबा करना खाएं सीधा निगल जाएं यह आपके लिए बहुत ही लावकारी और श्रधी झाल मुख पत्तव